StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका StudyIQ के यूट्यूब चैनल पे। आज दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन होने जा रही है जो आपके एक बहुत बड़े डाउट को क्लियर कर सकती है। चेंजिंग टेक्नोलॉजी के साथ लगातार online मीडियम ने काफ़ी ज़्यादा अपने पैर अलग-अलग डोमेन्स में पसार लिए हैं और एजुकेशन सेक्टर उनमें से एक है। कॉन्सिक्वेंटली UPSC IAS exam जैसे डिफिकल्ट, बहुत डिफिकल्ट एग्जाम की तैयारी जो पहले दिल्ली में आकर offline मीडियम से ली जाती थी, आज के समय में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम ये घर बैठे-बैठे भी इसका पूरा भरपूर उपयोग कर सकते हैं और online मीडियम के थ्रू पूरे के पूरे एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अक्सर कई कैंडिडेट्स के मन में ये सवाल आता है कि क्या offline वर्सेस online में offline ज़्यादा बेटर है या online ज़्यादा बेटर है। तो आज उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे और ये चर्चा एकदम न्यूट्रल और निष्पक्ष तरीके के साथ की जाएगी। ठीक है, बहुत ही साइंटिफिक तरीके से आपको बिल्कुल सच्चाई बताई जाएगी और उसके बेसिस पे you will be in a position कि आप एक informed डिसीजन ले सकें। सो, सबसे पहले दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिसके बेसिस पे हम ये कंपैरिजन करने जा रहे हैं। वो पैरामीटर क्या है? सबसे पहला पैरामीटर है कि स्टूडेंट का टीचर के साथ किस तरह से कनेक्ट बनता है, राइट। online मीडियम में ये कनेक्ट की नेचर अलग होती है, offline मीडियम में अलग होती है। तो किस प्रकार से स्टूडेंट टीचर के साथ कनेक्ट कर पाता है कि जो फैकल्टी समझा रहा है एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट वो स्टूडेंट को कितना समझ आ रहा है, और इन केस वो समझ नहीं आ रहा तो वो उसको रिजॉल्व कैसे कर सकता है। और एक बैच के अंदर, ठीक है, आप जानते हैं कि offline क्लासेस में बैचेस लगते हैं, तो एक बैच में 250 से 500 के बीच क्लासेस ये चलती हैं, ठीक है। There is one faculty and 250 to 500 candidates are there sitting in front of him, right. और online मीडियम में भी कुछ इस प्रकार के बैचेस होते हैं कि एक टाइम पे एक फैकल्टी पढ़ा रहा है और लाइव क्लासेस में काफी सारे कैंडिडेट्स online होते हैं। तो किस बच्चे को किस तरह से अटेंशन मिलती है, क्या हर एक बच्चे को अटेंशन मिल पाती है, या आप अगर पढ़ाई में थोड़े से कमजोर हैं तो क्या ऐसा हो सकता है कि offline में आप बिल्कुल इग्नोर हो जाएं या online में ज्यादा इग्नोर हो रहे हैं, ये हम समझेंगे। इसके बाद पीयर लर्निंग का क्या स्टेटस है। पीयर लर्निंग, पीयर लर्निंग का मतलब होता है कि पीयर ये साबुन नहीं है दोस्तों, पीयर क्या होता है कि आपके friend circle, right. Online medium में कहा जाता है कि फ्रेंड सर्कल, क्योंकि online आप घर बैठे तैयारी कर रहे हो तो शायद फ्रेंड्स बन नहीं पाते, और उस वजह से पीयर लर्निंग जो होती है, जो आप साथ वाले को देख के जो चीज़ें सीखते हैं, वो कहीं ना कहीं कमी है। तो क्या ये सच है या नहीं, ये हम देखेंगे। इसके बाद टाइम एफिशिएंसी किसकी सबसे बेहतरीन है और स्टडी मटेरियल किसमें बेटर मिल सकता है, ये सारा कुछ हम कंपेयर करेंगे। लेकिन कंपैरिजन से पहले अपने बारे में थोड़ा सा बता दूं। I am Chandan Sharma, faculty at StudyIQ। मैंने दो UPSC मेंस लिख रखे हैं, 2020 और 2022 का मोस्ट रिसेंट वन, राइट। इसी के साथ साथ स्टेट पीसीएस में भी मेरा रिच एक्सपीरियंस है, राइट, अलग-अलग स्टेट एग्जाम्स में। एंड एनर्जी ऑडिट के कुछ प्रोजेक्ट्स मैंने इंडियन रेलवेज के साथ कर रखे हैं। कैंपस प्लेसमेंट मेरी श्नाइडर इलेक्ट्रिक में हुई थी। एंड कैंपस कौन सा था मेरा जहां से मैंने ग्रेजुएशन की, I am BE electronics graduate from Thapar University Patiala, right. Having said about me, अब हम डिसाइड करते हैं, आप सबको बिल्कुल कंपैरिजन बताता हूं कि कैसे करना है। देखो दोस्तों, जहाँ तक पीयर लर्निंग की बात है तो क्लियरली यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि ऑफलाइन क्लास में ऐसा होता है कि एक क्लास के अंदर 250 बच्चे से लेकर 500 बच्चे एक साथ बैठते हैं, ठीक है। आप यहाँ बैठे हैं, आपके लेफ्ट साइड एक बच्चा है, आपके राइट साइड एक बच्चा है, आपके आगे एक है, आपके पीछे एक है। हो सकता है कुछ दिन की क्लासेस के बाद दूर डायगोनली ऑपोजिट कोई बच्चा बैठा है तो आपकी उसके साथ भी इंटरेक्शन हो और उससे भी आप सीखना शुरू कर देते हैं। तो ये पीयर आपको क्या बताएगा कि मैं ये बुक पढ़ रहा हूँ, ठीक है, आपको पता लग जाएगा ओके मार्केट में ये बुक है, मैं भी इस बुक से थोड़ा फायदा ले सकता हूँ, राइट। वो बताएगा कि मैं ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रहा हूँ, तो आपको भी उससे थोड़ी सी क्लैरिटी मिल जाती है कि ओके मार्केट में टेस्ट सीरीज आ रही है, अच्छी टेस्ट सीरीज है, काफी लोग इसको फॉलो करते हैं, मैं भी फॉलो कर देता हूँ, तो थोड़ा सा ये पता लग जाता है। On top of it class में मान लो कुछ बताया गया, आपको समझ नहीं लगा, क्लास के बाद आपने अपने फ्रेंड से पूछा कि यार सर ने बताया था तुझे समझ लगा, वो कहता हाँ मुझे लग गया। आपने पूछा, उसने कहा, उसने डायग्राम बना के बता दिया पूरा फ्लो चार्ट के साथ कि ऐसे ऐसे है, आपको लग गया समझ, राइट। तो पीयर लर्निंग अपेरेंटली देखने में लगता है कि क्लियरली ऑफलाइन में थोड़ा सा इसको एडवांटेज मिलता है, ठीक है। ऑफलाइन क्लासेस में पीयर लर्निंग अच्छी खासी हो सकती है, but at the same time यहां पर एक ग्लिच है। ग्लिच ये है कि देखो ऑनलाइन में क्या है, ऑनलाइन में आप अपने रूम में बैठे हैं, आपने एक माहौल बना के रखा हुआ है, राइट। आपके सामने आपका लैपटॉप है या मोबाइल स्क्रीन है और उसमें आप फैकल्टी मेंबर्स को सुन रहे हैं, उनके जो बातें हैं वो सुन रहे हैं। अगर समझ नहीं आता तो ठीक है, इशू हो सकता है, लेकिन उसको रिजॉल्व करने का एक तरीका भी बताऊंगा, इन केस ऑनलाइन ही आपने करना है, ठीक है। वो कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं I will tell you that as well. लेकिन इसमें होता ही है दोस्तों कि कई बार ऑफलाइन में जो पीयर ग्रुप होता है ना, ये पीयर ग्रुप गलत बन जाता है, बैड कंपनी बन जाती है। आपने सुना होगा कि रंगत, संगत की रंगत चढ़ती है आप में। तो कई बार ऐसा होता है कि इनिशियली तो आप किसी एक व्यक्ति को लगता है कि ये मेरा एग्जाम में मेरा एक स्टडी बडी बन सकता है, राइट, मेरा स्टडी पार्टनर बन सकता है, बट ग्रेजुअली रियलाइज होता है कि भाई उसका सिर्फ एक सब्जेक्ट अच्छा था, बाकी सब्जेक्ट्स की क्लासेस में उसने क्या किया, ठीक है, you people know, right. And classes छोड़ के वो कह रहे हैं कि नहीं नहीं मैं तो सेल्फ स्टडी करूंगा, वो बुक बड़ी अच्छी है, ये बुक बड़ी अच्छी है, एंड प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है वहां पे, ठीक है। आप भी क्या करते हो, क्लासेस बंक करनी शुरू कर देते हो, और होता ये है कि दोनों जने वो चाय सुट्टा वहां पे बैठ के आराम से गश्त लगा रहे हो और पढ़ाई पूरी की पूरी छूट रही है। सेकंड नुकसान इसमें यह होता है कि जितने मुंह उतनी बातें। अब मान लो आपके दस फ्रेंड्स बन गए, ठीक है, फ्रेंड ए ने बुक ए पढ़ी, फ्रेंड बी ने बुक बी पढ़ी, फ्रेंड सी ने सी और डी ने डी, राइट। अब इतनी सारी बुक्स, आपको होना शुरू हो गया फोमो। आपने कहा कि यार मैं तो पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत पढ़ रहा था, ये तो पता नहीं दस किताबें और पढ़ रहे हैं, तो मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, let me bring all the books, या फिर उनसे थोड़ा सा आप लोन ले लोगे बुक्स कि थोड़ी देर के लिए मुझे दे दे, वो पढ़ना शुरू करोगे, टाइम वेस्ट करोगे और प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है। तो जहां पे नो डाउट अगर अच्छी संगत मिल जाए तो ऑफलाइन क्लासेस में आपका पीयर ग्रुप काफी ज्यादा आपकी स्ट्रेंथ बन सकता है, इवन आपका मॉरल सपोर्ट बन सकता है। लेकिन एट द सेम टाइम ढाई सौ या पांच सौ बच्चों की क्लासेस में सीरियस कैंडिडेट्स, सीरियस कैंडिडेट्स एक से दस परसेंट के बीच ही होते हैं, जिसका मतलब ये है कि barely 25 candidates they are going to be serious. ज्यादातर आपको पथ भ्रष्ट करने वाले लोग ही मिलेंगे और उनकी संगत में पड़ के आप भटक सकते हैं, तो this can become a problem. यहां पर ऑफलाइन में थोड़ा सा ये ग्लिच आ जाता है, ठीक है। अगर आप अपनी संगत को मेंटेन कर सकते हैं, अगर आपको पता है इंसान की पहचान करनी आती है, तो ऑफलाइन में आप इसका फायदा ले सकते हैं। अब स्टूडेंट टीचर कनेक्ट की बात करते हैं। देखो ऑफलाइन क्लासेस में क्या होता है कि देयर इज अ फैकल्टी, ठीक है, मैंने भी ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाया, तो उसमें व्हेन आई टीच मेरे सामने 250 से 500 के बीच बच्चे होते हैं एंड uh, इतना सारा एक क्राउड की तरह वो फील होता है that I am delivering a lecture, ठीक है, उसमें मैं कुछ डिक्टेट करवाता हूँ, right, and they are listening, ठीक है। कभी कभी डाउट्स आते हैं उनके, वो वहां पे क्लियर कर दिए जाते हैं एंड uh, होता ये है कि अगर क्लास तक तो जो पूछ लिया गया पूछ लिया गया, लेकिन क्लास के बाद जब डाउट आता है वहां पर समस्या आ जाती है, ठीक है। तो स्टूडेंट टीचर कनेक्ट का यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है कि क्लास के बाद जनरली जो है फैकल्टी मेंबर्स का कॉन्टैक्ट नंबर ऐसे शेयर करना अलाउड नहीं होता, ठीक है, कोई कंसर्न पर्सन भी नहीं होता, तो वहां पर no doubt during the class हो सकता है कि लग रहा हो कि कनेक्ट अच्छा बन रहा है, बट एक्चुअल में असली पढ़ाई तो आपकी क्लास के बाद होगी। आपने क्लास में सुना, क्लास के बाद अपनी सेल्फ स्टडी की, उसमें आपका अपना दिमाग लगा, उसमें दस चीजें आपके दिमाग में आई, डाउट आया, अब पूछें किससे। अगले दिन no doubt I always ask के before starting the class I ask कि किसी का कोई डाउट है तो पूछ लो, बट उसमें एक डाउट, दो डाउट, तीन डाउट, पांच डाउट्स के बाद मैं भी कह देता हूं कि हो गया, अब हम आगे का पढ़ेंगे, ये डाउट ग्रेजुअली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, कहना पड़ता है। बट ऑनलाइन सिस्टम में क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ स्टडी आईक्यू की एक बात कर रहा हूँ, ऑनलाइन सिस्टम में यहाँ पे क्या है, हम आपको मेंटोर्स देते हैं, ठीक है, ये मेंटोर्स का आपके साथ कॉन्टैक्ट नंबर हम शेयर कर देते हैं, ठीक है, कॉन्टैक्ट हम शेयर कर देते हैं। तो मान लो रात के दो बजे आप पढ़ रहे हो, ढाई बजे पढ़ रहे हो, आपको डाउट आ गया, आपने कहा कि ये कैसे रिजॉल्व करूं, तो वो डाउट किस तरह का हो सकता है, वो टेक्निकल डाउट हो सकता है। टेक्निकल डाउट का मतलब कि माउंटेन फॉर्मेशन के कॉन्सेप्ट को लेकर एक समस्या आ गई, ठीक है, ये डाउट आपको हो सकता है कि बुक कौन सी पढ़ूं, कि दस लोग हैं, दस अलग अलग बुक बता रहे हैं, मैं कौन सी फॉलो करूं, या फिर ये डाउट हो सकता है कि टाइम टेबल कैसे सेट करूं। तो ये मेंटोर से आप डिस्कस कर सकते हैं, आप उनको मैसेज करेंगे, एक टाइम कोऑर्डिनेट करेंगे और वहां पर आपका रिजॉल्व हो जाएगा डाउट, ठीक है। ये चीज ऑफलाइन में कहीं ना कहीं मिसिंग है, ठीक है। और जहां तक स्टूडेंट कनेक्ट, टीचर के साथ कनेक्ट की बात है, तो ऑनलाइन मीडियम में क्या है कि अगर ऑनलाइन मीडियम में, ठीक है, कई बार क्या होता है कि हेजिटेशन के मारे ना ऑफलाइन में, ठीक है, ये बड़े ध्यान से सुनना पॉइंट, हेजिटेशन के मारे ऑफलाइन में क्या होता है कि क्योंकि वहां पर स्टूडेंट का फेस दिख रहा है, बहुत से स्टूडेंट्स हेजिटेशन के मारे अपना डाउट ही नहीं पूछते। I have seen this thing. वो मुझे कब पता लगता है, जब बाद में जाकर कोई आता है लेकर और मैं पूछता हूँ कि यार मैंने पूछा तो था कि किसी से वो डाउट है, मुझे लगा आपको क्लियर हो गया, तो कहते हैं कि सर संकोच हो रहा था कि बड़ा सिली डाउट हो सकता है। तो ऑफलाइन में क्योंकि चेहरा नजर आता है तो वहां पर डाउट कई बार पूछे ही नहीं जाते और इसका नुकसान होता है। ऑनलाइन कोचिंग में यहाँ पर एक एक ना बड़ा बड़ा ही नॉटी सा कैच है। नॉटी सा कैच ऐसा है कि देखने में लगता है कि क्या ही इंटरेक्शन होती होगी स्टूडेंट्स की, लेकिन क्योंकि कई बार यहाँ पे स्टूडेंट्स स्क्रीन के पीछे बैठे हैं, ठीक है, एक एनोनिमिटी का फैक्टर है, तो उनकी ना वो हेजिटेशन दूर हो जाती है। I have seen many times in my P two I batches कि वहां पे स्टूडेंट्स एक डाउट टाइप करते हैं, ठीक है, और वो डाउट होता है थोड़ा सा टेढ़ा, ठीक है, एट टाइम्स मैं भी थोड़ा सा धर्म संकट में आ जाता हूँ कि यार ये डाउट है तो अच्छा, अभी मुझे पता नहीं, सर्च करके बताना पड़ेगा, क्या करूं, ठीक है, तो वहां पर वही कहता हूं कि यार मुझे थोड़ा टाइम दो, इसको एक बार ढूंढ के मैं आपको बता दूंगा, राइट। बट हेजिटेशन का वो बैरियर जब ब्रेक होता है तो वहां पर डाउट पूछ लिया जाता है, और एक जने के अगर मन में आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, दस लोगों के और के मन में आ रहा होगा, तो वहां पे online को थोड़ा सा एडवांटेज है, ठीक है। तो स्टूडेंट टीचर कनेक्ट मेरे हिसाब से online में बेटर हो पाता है, ठीक है, क्योंकि offline में क्या है कि एक बार क्लास खत्म हो गई तो उसके बाद टीचर अपने रास्ते, स्टूडेंट अपने रास्ते, ठीक है। फिर स्टूडेंट क्या है कि पीयर लर्निंग से जरूर सीख सकता है, लेकिन टीचर के साथ वो कनेक्ट उतना नहीं बन पाता। एंड एट टाइम्स ऐसा होता है कि पीयर अगर अच्छा है तो वो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन गड़बड़ हो सकती है कई बार। स्टडी मटेरियल की अगर बात करें तो आजकल जो offline बैच, offline इंस्टीट्यूट्स हैं, they are compiling very good books, ठीक है, बहुत अच्छी बुक्स इंस्टीट्यूट्स की मिलती हैं। uh, मेरे समय पर जब मैंने बहुत पहले 2016-17 में तैयारी स्टार्ट की थी तो चंडीगढ़ के offline इंस्टीट्यूट से मैंने कोचिंग लेनी शुरू की थी। वहाँ पर ट्रस्ट में बुक्स की क्वालिटी बहुत ख़राब थी। होता ये था कि इग्नू के नोट्स को बहुत गंदे तरीके से ऐसे कट पेस्ट और कंपाइल करके बस पकड़ा दिया कि एक फॉर्मेलिटी पूरी कर दी कि देखो हमने बुक्स दी। लेकिन आज के समय पर ये चीज़ें काफ़ी चेंज हो गई हैं। जो एस्पिरेंट्स हैं उनको अपने राइट्स पता हैं, ठीक है, इवन इंस्टीट्यूट्स को भी अपनी ड्यूटीज समझ आनी स्टार्ट हो गई हैं, तो offline इंस्टीट्यूट्स अच्छी बुक्स देते हैं, ठीक है, they are well printed and उसको एक्वायर करने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। मैनी offline इंस्टीट्यूट्स उनमें टिकट सिस्टम होता है कि जब आप एनरोल करते हो आपको एक टोकन मिलता है, उस टोकन में आपका जैसे एक नंबर होता है, ठीक है, तो आपकी जब टर्न आती है बुक्स लेने की तो आप हैसल फ्री बिल्कुल जा सकते हैं and you can collect your book set और फिर उसको पढ़ना शुरू कर देते हो, ठीक है, ये अच्छा है। इसमें online सिस्टम में अब क्या है, क्या online सिस्टम में सिर्फ बुक्स मिलती ही नहीं है या सिर्फ डाउनलोडेबल पीडीएफ है, उसको फिर प्रिंट कराने की अलग झंझट, ये सारा कुछ। तो इसमें दोस्तों देखो online इंस्टीट्यूट्स ने भी आजकल बुक्स देनी स्टार्ट कर दी हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल StudyIQ के पास भी बुक्स हैं, हम ये आपके घर पर डिलीवर करते हैं, क्योंकि आप लोग अब हमारे पास गुड़गांव या दिल्ली एनसीआर में तो आ नहीं सकते, है ना, तो ये बुक्स हमें आप तक पहुंचानी है। तो उसमें भी क्या होता है कि जिस दिन आप हमारे P2I course में एनरोल करते हैं तो हम वहां पे आपको बुक्स डिस्पैच करवा देते हैं, जो कि हफ्ते से 10 वर्किंग डेज के बीच में आपके घर तक पहुंच जाती हैं, ठीक है। और ये सेट मिलता है इसका, जैसे offline इंस्टीट्यूट्स में भी सेट मिलता है कि इमीडिएटली सारी बुक्स नहीं मिलती, ठीक है, ग्रेजुअली, क्योंकि बुक्स को अपडेट भी करना होता है, राइट। तो हमारे भी यहाँ पे क्या है कि पहले सेट में 4 टू 5 बुक्स आपको दे दी जाती हैं, अगले सेट में 5 more books and third set में 5 बुक्स, तो 15 प्लस बुक्स जो अलग अलग आपके कंपोनेंट्स कवर करेगी वो आपको प्रोवाइड कर दी जाती हैं। तो बुक्स online इंस्टीट्यूट्स में भी आ गई हैं, ठीक है। तो यहां पर मैं दोनों के बीच में टाई बताऊंगा, ठीक है, I will consider कि ये एक टाई है, दोनों बराबर ही हैं। यहां पर online कोचिंग में थोड़ा सा फायदा ये हो जाता है कि यहां पर ना आपको डाउनलोडेबल मटेरियल मिल जाता है। जैसे क्लास चल रही है, क्लास का एक क्रक्स भी मिलना चाहिए, तो ऑफलाइन सेंटर्स में ये क्रक्स कई बार मिलता नहीं है। वो क्लास में ही जो नोट्स बताए हैं वो नोट्स और टीचर ने क्या किया है, बोर्ड पे चीजें समझाई हैं, ठीक है। वो बोर्ड पे जब चीजें समझाई, एक बार एक कॉन्सेप्ट समझाने के बाद बोर्ड इरेज करना पड़ेगा, राइट। बोर्ड इरेज किया तो वो चीज़ गई, या तो आपने उसकी फोटो खींची या किसी तरह कुछ नोट डाउन कर लिया तो फिर तो ठीक है, लेकिन अदरवाइज अगर वो एक बार गया तो गया। यहाँ पर क्या है कि क्लास में जैसे स्टडी आईक्यू के P2I बैच में आपने मेरी साहस सीरीज देखी होगी, वहां पे मैं कैसे पढ़ाता हूँ, पीपीटी यूज करके, वो पीपीटीज टेलीग्राम पे भी शेयर करता हूँ, राइट। तो वहां से ये है कि वो इटर्नल मेमोरी में, ठीक है, परपेचुअल मेमोरी में स्टोर हो जाता है। तो यहाँ पर ये चीज में एक एडवांटेज मिलता है, ठीक है, थोड़ा सा एडवांटेज है। अदरवाइज बुक्स की क्वालिटी दोनों में बराबर है। हाँ, ऑनलाइन मटेरियल, डाउनलोडेबल मटेरियल जो ऑनलाइन कोचिंग में मिलता है उसका थोड़ा सा एडवांटेज है। टाइम एफिशिएंसी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Let me first erase all the ink here, ठीक है, उसके बाद एक नंबर देंगे हम सबको। टाइम एफिशिएंसी में ना यहां पर clear cut edge online coaching को दूंगा मैं। इसका रीजन है, रीजन ये है कि ऑफलाइन कोचिंग में क्या होता है क्योंकि क्योंकि स्टूडेंट टीचर इंटरेक्शन हो रही है तो यहां पर ऐसा लगता है कि स्टूडेंट टीचर कनेक्ट अच्छा है, लेकिन इसका एक फ्लिप साइड यहां पर आता है कि स्टूडेंट टीचर कनेक्ट वो बनने के चक्कर में एक दिन में मान लो इन्फ्लेशन पूरा का पूरा खत्म करना था, क्लास में दो तीन बच्चे ऐसे बैठे हैं जो हैं खुराफाती, उन्होंने कहा सर की जरा नॉलेज टेस्ट करते हैं, वो हो गया अर्थशास्त्र, ठीक है, अर्थशास्त्रार्थ शुरू हो गया उनके बीच, और उस सब में होता क्या है कि पूरी की पूरी क्लास का टाइम वेस्ट हो जाता है, कि आउटपुट निकलती नहीं है और पूरी क्लास का टाइम वेस्ट हो जाता है। तो जो टाइम एफिशिएंसी, जो एक क्लास, ठीक है, इसको कहते हैं आउटपुट पर लेक्चर, वो आउटपुट पर लेक्चर बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, ठीक है, क्योंकि टीचर आएगा, बुक्स रखेगा, ठीक है, हाँ जी क्या पढ़ रहे थे हम, ओके तो पढ़ लिया सबने, हाँ जी आप बताइए, आप बताइए, अच्छा अच्छा, नहीं नहीं ऐसा होता है वैसे होता है, फिर वो हो जाएगा नहीं ऐसा है, तो एक डेढ़ घंटा तो इसी में वेस्ट हो जाता है। तो यहाँ पर एक समस्या आती है, ठीक है। यहाँ पर क्लियर कट ऑनलाइन कोचिंग में क्या है कि ऑनलाइन कोचिंग में एक क्वालिटी इंश्योर करना ऑब्लिगेशन है, ठीक है, क्वालिटी को इंश्योर करना ऑब्लिगेशन है। इसका रीजन ये है कि ऑनलाइन पढ़ाते समय फैकल्टी डजंट नो कि सामने वाला किस मुद्रा में बैठा है, वो लेट के पढ़ रहा है, बैठ के पढ़ रहा है, चलता फिरता पढ़ रहा है, कैसे पढ़ रहा है। तो उसके अंदर अगर हमने स्टूडेंट्स का अपने साथ एंगेजमेंट बना के रखना है तो it's very important that we talk to the point things, relevant things और कनेक्शन हम बना के रखें। तो उस वजह से ये हमारे ऊपर काफी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एंड ये काफी एक सबसे क्रूशल पार्ट ये होता है हमारी क्लासेस का, ठीक है। तो इसमें क्वालिटी ऑफ लेक्चर और जो टाइम एफिशिएंसी है वो बहुत जबरदस्त है, ठीक है। इसमें पर लेक्चर, ठीक है, पर लेक्चर जो आउटपुट निकलती है वो काफी अच्छी निकलती है and you can clearly see in any of the videos that we share on our StudyIQ's YouTube channel as well, ठीक है, चाहे वो सेनिल सर की वीडियो हो चाहे मेरी वीडियो हो, राइट, तो उसमें भी आप देख सकते हैं कि एफिशिएंसी उसमें निकलती है। अदरवाइज ऑफलाइन में थोड़ा इधर उधर ड्विंडल होने की बात है, राइट। ऑफलाइन में कई बार ऐसे भी होता है कि चाय सर्व हो जाती है, थोड़ी सी चाय पी ली जाती है, पानी पी लिया जाता है, ठीक है, फिर ब्रेक दे दी जाती है, ब्रेक 10 मिनट की होनी थी वो आधे घंटे की हो जाती है, तो टाइम एफिशिएंसी में यहाँ पर एक समस्या डेफिनेटली आती है। तो अगर मैं समराइज करूँ, ठीक है, अगर अब इसको समराइज करते हैं ताकि आप अपना डिसीजन सही ले सकें, तो देखो पीयर लर्निंग में Offline कोचिंग को एडवांटेज दिया जाएगा, ठीक है, बट ऐसा नहीं कि Online कोचिंग में नुकसान है, Online कोचिंग को यहाँ पर मैं न्यूट्रल दूंगा, ठीक है, Online कोचिंग को यहाँ पर मैं न्यूट्रल दूंगा, जिसका मतलब यह है कि अगर पीयर लर्निंग का थोड़ा नुकसान भी है, वो नुकसान अगर फायदा नहीं आ रहा Online कोचिंग में तो नुकसान भी नहीं आ रहा। स्टूडेंट टीचर कनेक्ट में, स्टूडेंट टीचर कनेक्ट में देखो अगेन Offline कोचिंग का एक एडवांटेज है, लेकिन वही एडवांटेज Online कोचिंग में भी आ जाता है अगर यहाँ पर आपको मेंटोर्स दिए जा रहे हैं, ठीक है, अगर आपको मेंटोरशिप मिल रही है, एक डेडिकेटेड कॉन्टैक्ट नंबर दिया जा रहा है, तो वो एडवांटेज Online कोचिंग में भी मिलेगी। स्टडी मटेरियल की बात करें तो Offline कोचिंग, Online कोचिंग ये दोनों अच्छे हैं, लेकिन Online कोचिंग को मैं एक एडिशनल एडवांटेज दूंगा क्योंकि यहां पर डाउनलोडेबल मटेरियल दे दिया जाता है, ठीक है। यहां पर एक और चीज बताता हूं, स्टडी मटेरियल और टाइम एफिशिएंसी में एक कनेक्शन है कि यहां पर स्टडी मटेरियल के नाम पर आपको हैंड रिटन नोट्स आपकी क्लास में बनवाए जाते हैं, तो कई बार क्या होती है, डिक्टेशन होती है, उस डिक्टेशन में भी टाइम बहुत वेस्ट होता है, तो जो चीज एक हफ्ते में कंप्लीट की जा सकती थी उसको चार हफ्ते लगाए जा रहे हैं, तो ये दोनों चीजें भी लिंक्ड हैं, तो इस वजह से यहां पर स्टडी मटेरियल में मैं Online कोचिंग को डेफिनेटली एडवांटेज दूंगा, एंड टाइम एफिशिएंसी में online coaching is a clear winner. And online coaching बहुत ज़्यादा काम आ सकती है, ठीक है। UPSC IAS एग्जाम में इसको पंचवर्षीय योजना नहीं बनाना, अगर तो पंचवर्षीय योजना बनाना है तब बात और है, वो चाहे आप Online Offline दोनों, फिर फर्क नहीं पड़ता कहाँ पे जाना है, लेकिन अगर आप इसको अपने पहले अटेम्प्ट में या जितनी जल्दी क्लियर करना चाहते हैं कर सकते हैं, तो उस केस में online coaching is the way to go, ठीक है। इसमें कई डिस्ट्रैक्शन दूर होती हैं। एक और चीज, एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर और है, टाइम एफिशिएंसी से ही रिलेटेड है। देखो जब आप Offline कोचिंग में जाओगे, क्लियरली आपको अपने शहर से डिस्प्लेस होना पड़ेगा, डिस्प्लेस होना पड़ेगा आपको अपने शहर से, तो उसमें क्या है कि जब नई जगह जाओगे तो आपको रूम्स देखने पड़ेंगे, ठीक है, you will have to search for rooms, आपको अपने खाने का जुगाड़ करना पड़ेगा, राइट। खाना खराब मिला तो कुछ देर बीमार भी पड़ोगे, ठीक है। उसके बाद रूम के जो ओनर हैं वो अगर टीवी लाउड लगाते हैं उसमें दिक्कत, आपके कपड़े हैं उनको कौन धोएगा, कपड़े धुलना, वापस आएंगे उनको सेट करना, राइट। और रूम का किराया, रूम का किराया इसका अलग से खर्चा, बिजली का अलग से बिल, ठीक है, फिर वाईफाई भी लगवाओगे उसका अलग से बिल। तो यहां पर टाइम एफिशिएंसी के साथ साथ आपके खर्चे भी बढ़ रहे हैं। टाइम एफिशिएंसी के फैक्टर में जोड़ो तो खर्चे बढ़ रहे हैं, और दूसरा आपका टाइम कई ऐसी चीजों में व्यर्थ जाएगा जिसमें आपको लगेगा तो सही कि आप बड़ी मेहनत कर रहे हैं। देखो नहीं नहीं UPSC में तो यार स्ट्रगल करना पड़ता है, ये तो स्ट्रगल है जी, हम दिल्ली आए हैं स्ट्रगल कर रहे हैं, रूम खराब है तो क्या हुआ, स्ट्रगल है जी, स्ट्रगल है, स्ट्रगल से आईएएस बनेंगे। आज फिर हमारी भी कहानी लिखी जाएगी, गाथा लिखी जाएगी कि जहां पे ये स्ट्रगल करते थे, भाई बाहर आ जाओ इससे, कुछ नहीं है ऐसा। किसी भी अच्छी चीज को अचीव करने के लिए जरूरी नहीं है कि जानबूझकर स्ट्रगल करो। रॉकस्टार मूवी देखी है ना सबने, उसमें रणबीर कपूर का एक सीन आता है कि वो कहता है कि तेरी आवाज में ना दर्द नहीं है, <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे वो बात है, जरूरी नहीं है कि हमें अपने अंदर दर्द लेके आना है, तो वहां पे हम क्या करें कि जानबूझ के अपनी अच्छी खासी खुशहाल जिंदगी जो घर पे है उसको हम जबरदस्ती मुश्किल कर दें। और हो ये रहा है कि हमने अपना एक साल पूरा का पूरा, जिसमें बहुत अच्छी तैयारी हो सकती थी, उसको इन फालतू के चक्करों में वेस्ट कर दिया और फिर पता लगा कि एक अटेम्प्ट खराब हो गया और उस अटेम्प्ट की फ्रस्ट्रेशन की वजह से अगला एक और अटेम्प्ट खराब होता है, ट्रस्ट मी। लेकिन अगर आप घर पे रह के तैयारी कर रहे हैं तो उसमें एडवांटेज मिलती है कि बहुत सारा ये टाइम वेस्ट नहीं होता, आपका घर पे रहने का एक सिस्टम तैयार है। पेरेंट्स के साथ रहते हो ना, डिसिप्लिन में रहते हो। I can vouch for this thing, ठीक है। पिछले कुछ दिनों से इंडियन एक्सप्रेस की सीरीज घर से ले रहा हूँ, पिछले दो दिनों से, दो दिन आप देखना, बताना मत किसी को, but dot ten A M start हो रहा है सेशन। क्यों? घर पे डिसिप्लिन है। डॉट चार बजे उठ जाते हैं पापा, सवा चार मेरी चादर ऐसे उठ जाती है, उठ, ठीक है। तो वो चीज़ घर पे एक डिसिप्लिन बनता है, उसका एक फायदा मिलता है। हॉस्टल में या बाहर रहोगे आप, पीजी में रहोगे, वहां पर ठीक है, आप में अगर इंटरनली आप स्ट्रांग हैं तो no doubt you can follow the discipline, but otherwise समस्या आ सकती है, ठीक है। तो अब दोस्तों आप फर्दर गाइडेंस चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मेरे साथ यहाँ पर कनेक्ट कीजिए, इंस्टाग्राम पर यहाँ पर मेरे साथ कनेक्ट कर देते हैं। और P2I के एक कोर्स के बारे में मैं आपको बता दूं कि P2I का ऑनलाइन कोर्स बहुत सही कोर्स है। ये एनरोल अगर कर लिया तो आपको फिर क्या है कि कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। स्टडी आईक्यू ने कोर्स स्टार्ट किया है P2I। P2I का मतलब है prelims to interview. Prelims to interview का मतलब ये है कि बेसिकली एक बार एनरोल किया तो आपको फाउंडेशन कोर्स इसमें दिया जाएगा, जहां पर बेसिक से लेके टॉप के कॉन्सेप्ट्स आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। फिर आपके प्रीलिम्स की तैयारी करेंगे, जहां पर क्रैश कोर्स इंक्लूडेड है, इसमें अलग से नहीं लेना। क्रैश कोर्स के साथ साथ टेस्ट सीरीज और वीडियो सॉल्यूशंस उसके ये भी इंक्लूडेड है, you don't need to purchase it separately. Mains का क्रैश कोर्स, मेंस की test series is included and even interview guidance भी हम लोग देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको फिजिकल बुक्स दे दी जाती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि हमारे यहाँ पे स्टडी आईक्यू में एक इंडिपेंडेंस डे के उत्सव पर सेल लगी हुई है, तो उस सेल का भरपूर फायदा लीजिए। यहाँ पर जनरली आपको कोर्स P2I का थर्टी थाउजेंड रुपीज में मिलता है, बेसिकली which is twenty nine triple nine, ये थर्टी थाउजेंड ही प्रैक्टिकली बनता है। लेकिन इंडिपेंडेंस डे के पर्व पे आपको क्या है कि ये सेल आज से एक्टिव है, तो आपको twenty six thousand nine ninety nine यानी कि तीन हज़ार की छूट पे, थ्री थाउजेंड रुपीज की छूट पे आपको P2I course मिल जाएगा। इस P2I course के अंदर आपको फिजिकल बुक्स आपके घर पर डिलीवर की जाएंगी, राइट। तो आपको अलग से बुक्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे लक्ष्मीकांत बल्कि बुक है, थोड़ी महंगी है, P2I में एनरोल हो गए तो इंडियन पॉलिटी यहां से कवर कर लो, प्लस जो हम लोग क्लास में आपको नोट्स देंगे, ठीक है। हिस्ट्री यहां से कवर हो जाएगी स्टडी आईक्यू की बुक से, ज्योग्राफी भी हमारी बुक से कवर हो सकती है, fundamentals of geography, culture, art and culture, Indian economy, Indian geography and many more books. Crash course के समय पर हम आपको फर्दर कंसाइज बुक्स देंगे जहां पर कम समय में आप मैक्सिमम इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। इसमें रेडी रेफरेंस डाटा भी है, ठीक है, टेबल्स की फॉर्म में कई सारी इंफॉर्मेशन आप रिवाइज कर सकते हैं, तो एक क्रैश कोर्स मिलेगा। अब देखो मेंस में क्या है, मेंस में ऐसा होता है कि ऑफलाइन सेंटर्स में ना मेंस में इनकी जरूरत पड़ती है। मैं ये पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ क्योंकि जब मेरा प्रीलिम्स क्लियर हुआ था तब मुझे फील हुआ कि यार मेंस के टाइम पे ना कोई मेरे साथ काश कोई मेंटोर होता, कोई मेरे को गाइड करने वाला होता कि मेरी क्लासेस चल रही हैं, रोज सुबह मैं जा रहा हूँ, वहां पर मैं दस से पंद्रह क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, राइट, उसमें मुझे इमीडिएट फीडबैक मिल रहा है और मैं इंप्रूव कर रहा हूँ। तो ये चीज देखो हमने क्या किया है कि जिन स्टूडेंट्स का P2I में वो P2I के स्टूडेंट्स हैं और उनका प्रीलिम्स 2024 क्लियर हो रहा है, तो उनको मेंस का रेजिडेंशियल प्रोग्राम फ्री मिलेगा, जिसका मतलब ये है कि वो दिल्ली एनसीआर में हमारे हॉस्टल्स में रह सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। उनके फूड का खर्चा, उनके वाईफाई का खर्चा, जिसको बेसिकली बोर्डिंग लॉजिंग कहा जाता है, ये स्टडी आई क्यू बेयर करेगा। और क्योंकि इस हॉस्टल में सिर्फ वही स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने प्री क्लियर किया है, तो जो पीयर लर्निंग वाला नेगेटिव एस्पेक्ट है वो हट गया पूरी तरह। यहाँ पे सभी के सभी स्टूडेंट्स सीरियस हैं, यहाँ पर कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो टाइम वेस्ट करेगा, या खुद का या आपका। तो यहाँ पर सब सीरियस स्टूडेंट्स हैं, फैकल्टी मेंबर्स भी हैं, उनकी क्लोज प्रेजेंस में आप ज्यादा सीख सकते हैं, ठीक है। तो हमने बेसिकली online offline को ऐसे क्लब कर दिया और जिस समय पर offline की जरूरत है तो वो फीचर भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर दिया। Same goes for interview guidance, वहां पर भी आप हमारे साथ आ सकते हैं, ठीक है, और वहां पे पैनल डिस्कशन होगी, ठीक है। अनिल स्वरूप सर हमारे पैनलिस्ट हैं। अनिल स्वरूप सर के बारे में अगर आपको नहीं पता तो एक बार गूगल जरूर कीजिएगा। ये कोल सेक्रेटरी रह चुके हैं, ठीक है, he is an IAS officer, retired IAS officer. तो ये कोल सेक्रेटरी रह चुके हैं। जब भारत के कोल सेक्टर में काफी ज्यादा प्रॉब्लम चल रही थी तब इनको कोल सेक्रेटरी बनाया, and he is known, world renowned है ये कि किस तरह से भारत के कोल सेक्टर को इन्होंने रिफॉर्म किया, ठीक है। तो ये आपको काफी ट्रेन करेंगे, गाइड करेंगे कि डैफ को कैसे भरना है, कैसे Interview बोर्ड को इंप्रेस करना है और बेस्ट फुट फॉरवर्ड कैसे रखना है। इसी के साथ आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, ठीक है। हैंड रिटन नोट्स की आपको एक एग्जाम्पल, एक नमूना दिखाता हूँ, ठीक है। उस एग्जाम्पल को देखकर भी आपको समझ लग जाएगा the value addition that you will be getting. See, this is the way we are going to give you handwritten notes. See how neatly they are made. तो offline सेंटर्स की तरह हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ये हैंड रिटन नोट्स हम ही बनाकर आपको देंगे। तो इससे होगा क्या कि आपका काम होगा कि क्लास में फैकल्टी को ध्यान से सुनना, ठीक है, समझना और रिवाइज करने के लिए ये हैंड रिटन नोट्स ऐसी हैंड राइटिंग में, ठीक है। ये जैसे ऑप्शनल के हैंड रिटन नोट्स हैं, राइट, और ये हिस्ट्री के, ठीक है, ये हिस्ट्री के हैंड रिटन नोट्स हैं। तो क्लियरली प्रिसाइज इंफॉर्मेशन आपको एकदम neat and clean hand writing में मिलती है, ठीक है। This is the way we present, ठीक है, this is the way we present. और पन्ने पलटते पलटते आप सारी की सारी चीजें रिवाइज कर सकते हो। हमारी बुक्स, ठीक है, ये एक नमूना है हमारी बुक्स का, सैंपल है, ठीक है। तो उसमें हम काफी सारी इंफॉर्मेशन बेस्ट सोर्स से बेस्ट टॉपिक को कवर किया गया। तो अलग अलग बुक्स की बजाय कई बार क्या होता है कि स्पेक्ट्रम का कोई चैप्टर, जैसे कि बिपिन चंद्र, बिपिन चंद्र में जो हमारा सूरत स्प्लिट है, रेवोल्यूशनरी स्ट्रगल है, वो काफी अच्छे से कवर्ड है। एडवेंट ऑफ यूरोपियंस वाला पोर्शन जो है वो सोनाली बंसल में अच्छा कवर्ड है, बिपिन चंद्र में कवर्ड नहीं है अच्छा, ठीक है, है ही नहीं बल्कि उसमें। और स्पेक्ट्रम में कवर्ड है पर इतनी गलतियां हैं उसमें कि आई वुड नेवर रिकमेंड कि एडवेंट ऑफ यूरोपियंस आप स्पेक्ट्रम से करें। तो वहां पर इस बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। जगह जगह पर आपको टेबल्स, फ्लो चार्ट्स, ठीक है, और कई सारी इंफॉर्मेशन, स्निपेट्स, ये सब मिल जाएगा, राइट। सो इसमें अब और देर मत कीजिएगा दोस्तों, जितनी जल्दी हो सके आप एनरोल कर लीजिए, क्योंकि ये सेल लिमिटेड टाइम के लिए है, ठीक है। बहुत जल्दी ये सेल जो है समाप्त हो जाएगी, ये सिर्फ 15 अगस्त तक चलेगी, तो उससे पहले पहले आप कोर्स में एनरोल कर लें। हमारा बैच 11 अगस्त को स्टार्ट हुआ है, ठीक है, 11 अगस्त का बैच है। क्लासेस सुबह 8 बजे की हैं, बैचेस की क्लासेस जो हैं वो लगभग 3 घंटे की रहती हैं, तो 8 टू 11 या 8 से 10:30 के आसपास तक क्लास चलती है, राइट। इसके साथ और क्या होता है, what happens along with this, इसके साथ और ये होता है कि आपको मेंटोर मिलेगा, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, क्रक्स डॉक्यूमेंट मिलेगा, ठीक है, उसको प्रिंट प्रिंट कर सकते हैं, बुक्स तो मिल ही रही हैं, ठीक है। एंड, uh, इस कोर्स के साथ अगर आप ऑप्शनल भी लेते हैं तो अदरवाइज ऑप्शनल पे आपको, uh, जो डिस्काउंट मिलता है वो थोड़ा कम मिलता है, लेकिन P2I बैच के साथ सी एस लाइव कोड आप यूज करेंगे तो उसमें ऑप्शनल भी आपको बेहतरीन प्राइस पे मिल जाएगा। तो इसमें वैसे क्या होगा कि अगर आप P2I लेंगे तो ये आपको 27,000 का पड़ा, ऑप्शनल को अलग से लेंगे तो ऑप्शनल अलग से आपको 13,000 का पड़ेगा if you use the code C S live, ठीक है, अलग से ये प्राइस है। तो टोटल आपको कितना खर्चना पड़ सकता है, this becomes, uh, 40,000 rupees. But अगर आप P2I के साथ ऑप्शन लेंगे तो ये 13,000 के बजाय ये घट जाएगा एंड ये कंबाइंड P2I के साथ आप ऑप्शनल ऐड करेंगे तो ये कितना मिलेगा आपको 39,000 का, यानी 1,000 और आप अपना सेव कर सकते हैं। तो P2I plus optional will only cost 39,000। So दोस्तों देर मत कीजिए, जल्दी कीजिए, इसमें एनरोल कीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे and see you soon in the classes. My best wishes and that's all from my side. Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।